हालो एवरीवन उत्तर प्रदेश कॉंस्टेबल भरती के लिए रीजनिंग की क्लासेज हमें स्टार्ट करने जा रहे हैं 20 सेप्टमबर से शाम को साड़े छे बज़े से और इन क्लासेज में हम आपको क्यके कम्प्लीट कराएंगे वर्बल रीजनिंग प्लस नॉन वर्बल रीजनिंग दोनों ही पॉर्शन कवर होगा तू दपॉइंट कराएंगे ए टू जेड कोश्चन्स होगे और शॉटकट मैथट से होंगे तो सबसे बड़ी बात है कि आपको पढ़ाई वही करनी चाहिए जो आपके एक्जाम में आए टू दी पॉइंट करनी है एक्स्टा कुछ नहीं पढ़ना है 80 परसेंट पढ़िए डाइट शुट भी हंड़ेट परसेंट मैं जली शर्मा आज आपको बताने जारी हूं टिप्स और ट्रेक्स और हम आगे रीजनिंग क्लासे में क्या क्या करवाएंगे किस तरीके से आप अब को प्रिपेशन करनी चाहिए स्ट्राटीजी क्या होनी चाहिए वह सारी चीज़ें हम आपको इस वीडियो में क्लियर करेंगे तो पहले तो आप यह समझझ लीजें कि हमारी जो क्लासे से में इंपॉर्टेंट पॉैंट है वी सब्सक्राइब से क्लास होंगी शाम को सा कर लिजे जिसका लिंक में इस वीडियो में दूंगी और इसको फालो कर लिजे और मैं अपना मोबाइल नंबर भी दूंगी इस वीडियो में ताकि आपको अगर कोई प्रॉब्लम आती है तो आप मुझे मैसेड डॉप कर दीजे और मुझे कॉल मत करिये क्योंकि मेरे पस कॉ सारे नोट्स मिस हिंदी है जी एस है एंग्लिश है रीजिनिंग है तो आपके में इंग्लिश नहीं आईगी बाकी जो भी चीजें है वो सारे आपको टेलिग्राम पे मिलेंगे इसके अलावा यूपी कॉंस्टेबल वर्ती के लिए हमने वर्टसेप ग्रूप रियार कर लि लेकिन एक क्लासिफाइट करके हम अपने ग्रूप में ही तो आप लोगों को अगर ये ग्रूप चॉइन करना है तो आप अपना नमबर अपना नाम अपने पोस्स जरू लिखके दीजेगा ताकि हम आपको उसी ग्रूप में याड़ कर पाई जिस ग्रूप पे लिए आप कि त्यारी कर रहे हैं ठीक है तो अभी आप यह समझ लेज़ी कि हम आपको रीजनींग में क्या-क्या Topics कर लाइन जिस्में रीजनिंग दो तरे के जैसमें verbal reasoning यह non-verbal reasoning दोनों की preparation होगी verbal reasoning के में पहले बता रहे हो कि topic में क्या क्या आएगा और उससे पहले आप यह जान लीजिए कि इसमें आपके 37 कोशन 74 मार्ट के होंगे और इसमें आपके जो chapters है वह क्या क्या होंगी तो पहला topic जैसे है कि हम कराइंगे coding decoding बहुत important topic है ट्रिक्स है चार टाइप के questions पूरे करवाएंगे आपको ठीक है इसके बाद आपका जो होगा वह होगा डारेक्शन दिशासमन्दित question तीसरा जो topic होगा वह series होगा अब यह चीज़ आप ध्यान रिखेगा series जो है वह तीन तरह की है नमबर सिरीज, alphabet series और letter repeating series नमबर सिरीज भी दो तरह की है जिसमें missing number और odd one out है और alphabet series है और letter repeating में questions आपको पूरे कराएंगे अपने assignment के साथ इसके अलावा sequence topic बहुत ही important है इसमें छे type हैं तो पूरे type इसमें cover होगे पूरा assignment आपको देंगे और वही assignment पूरा live class में discuss होगा इसके अलावा आप 5th point करेंगे इसमें sequence हो गया number puzzle blood relation blood relation ठीक है तो यह वाले topics तो हमारे main main होंगे इसके अलावा जो होगा जैसे classification है एनलॉगी टेस्ट है ठीक है तो यह वाले जो topics है तो उसमें miscellaneous में हम add करतेंगे तक कि आपको कोई भी portion छुटे ना इसके बाद आता है non-verbal reasoning non-verbal में हम क्या क्या करवाएंगे बतला एनलॉगी में जैसे दे दिया 4-5 फिगर है कोई sequence हमें ढूनना है उसका आगे वाला निकालना है तो एनलॉगी टेस्ट हो गया दूसरा हमारा क्या होगा क्लासिफिकेशन हो गया क्लासिफिकेशन आपका उसमें भी है वर्बल रीजनिंग में भी क्लासिफिकेशन है पांच या चार वर्ड दिये जाते हैं जिसमें आपको एक ग्रूप में रखना होता है और एक को add one out करना होता है ठीक है अलग होता है वो बताएंगे कैसे करना ह तो और पेपर कटिंग हो गया पेपर कटिंग सी यू डेवल टी आई एंजी फॉर्थ पेपर फोल्डिंग मैं बोलती भी जा रही हूं राइटिंग थोड़ी गड़ बड़ है मेरी ठीक है उसके बाद इसमें भी सिरीज आती है सिरीज में मीस क्या जैसे फिगर में कुछ दि प्रवा देंगे और इसमें जो पॉइंट है मेरा इमेज वाटर इमेज यह सारा टूटल वाटर इमिज भी दो तरह की है तो इस सारे पोर्शन जब आप टॉपिक कराएंगे तो वह सारी चीजे हमने असाइन्मेंट बढ़ा रखे एक भी टाइप का छूटे गा नहीं तो जितने पर पॉइंट्स है वह सारे कोशन आप कर लिजेगा एक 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 असाइन्मेंट पर कम से कम 20 से लगा के 30-40 कोश्चन होगे तो अगर आप वह कोश्चन के टाइप सगर कवर कर लेंगे तो आपको एक्स्टा करने की कुछ भी ज़रुरत नहीं है ठीक है तो यह चीजो मेंस ले llymes में जितने दुटे होई कोच separations लिएंगे इस में हैए टापिक और कराएंगे हम बाद मास ठीक है A कि ए एक टापिक है अर्थिमेंरे टिकल्रीज्टिकल रीस्नींग में कुछ reasoning और math के combination के questions आते हैं और बहुत ही easy होते हैं लेकि tricky होते हैं वो topic आपको जरू कराएंगे तो वो reasoning portion में ही मैं उसको complete कराऊंगी कई वारे उसके questions जो हैं वो math वाले portion में भी आ जाते हैं तो वो वाला portion हो जाएगा तो miscellaneous में वो सारे cover हो जाएंगे जितने भी आते हैं ठीक है तो इसमें हमने जो reasoning के class में आपको जो भी syllabus लिखाया यह चीज हमारी बहुत ही important थी अब हम जो बात करते हैं वो अपना mobile number अब आपको दे देते हैं और आपको क्या करना है exactly यह समझ लीजिए तो मैं अपना mobile number लिख रही हूं दोनों number पर आप message कर सकते हैं मुझे 9873856193 और दूसरा है 9810691923 ठीक है यह दोनो WhatsApp number है call भी कर सकते हैं लेकिन call करने से अच्छा है कि आप मुझे message drop कर दें ताकि मुझे जब time मिलेगा तो message का response जरूर करूंगी मैं और इसके अलावा telegram group का जो link है वो मैं आपको इसी video के description पर दूंगी तो उसको आप देख लीजेगा और कोई भी assignment से related है किसी भी चीज़ से problem आ रही है या doubt session लेना है या फिर इसके के लावा आपको कुछ questions है particular कि वह आपको solve करवाने हैं तो मुझे message कर दीज़ेगा WhatsApp कर दीज़ेगा मैं solve करूंगी live class में time declare कर दूंगी सारी चीज़ें आपकी math reasoning में सारी चीज़े cover कर देंगे इसके अलावा Hindi और GS के लिए आपको telegram पे अभी assignment upload करने स्टार्ट कर देंगे तो आज की वीडियो में इतना सफिशेंट है बाकी जो हमारी information चाहिए यह हमारी website दे रखी है इसको visit कर लिजे अब पूरी website में सारी चीज़ें आपको मिल जाएंगे और फिर भी कोई problem है तो यह हमने number भी दिया है इसके अलावा telegram को follow करिए आपको कुछ भी एक्स्टा करने की जुरूरत नहीं है जितना course है reasoning और math का मैं सारा करवा रही हूं math की classes हमारी already start हो चुकी है और reasoning की classes हमारी अब start होने वाली है तो आप लोग इस classes को join करिए और जो भी problem है हम आपके साथ खड़े हुए हैं जो भी doubts से आप हमसे पूछ सकते हैं तो मैं video यहीं खतम करती हूं all the best for exam for your selection whatever join करिए